यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ तो बड़ी खबर अमबाला से आ रही है सिविल अस्पताल में भरती कराया गया है महिला को तो बच्ची को जनम दिया गया है ट्रेन के अंदर जलंदर से मेरत ये ट्रेन जा रही थी आप तस्वीरे देख सकते हैं महिलाओं की मदद से डिलिवरी करवाई गई है तो एक्स्क् के अस्पताल में महिला को भरती कराया गया है इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारा समद आता दमंदीप फॉल लाइन पर जोड़ चुके है दमंदीप ट्रेन में ही महिला के डिलिवरी हुई है क्या गुश्ताजा जानकारी है तो देखी मैं आपको बता दूं कि वो समय दर्द उठा और उसके बाद जो है वो ट्रेन में ही इस महिला की डिलिवरी होगी हाला कि यात्रियों की महिला यात्रियों की मदद से जो है वो डिलिवरी करवा दी गई और उसी के तुरंद बाद जो है वो प्रसव के बाद जो है महिला को अंबाला सादमी के सिवल तो दोनों सुरक्षित बताय जा रहे हैं महिलाओं के मदद से डिलिवरी करवाई गई है दमंदीप क्या महिला के साथ परिवार वाले भी मौजूद थे उस जोरान जिनलिप गौनilा के परिजनें तो जब इस पूरे मामले में महीला को दर्द हुआ तो आसपास की महीलाएं थी जो हो से यातरी थे उन्होंने पूरे मदद की और इंसानियत का पूरे परीचे दे रेते हुए जो है महिला की दिलिवरी करवाईगी इसके पास अच्छा बच्छा दोनों को अमवला च्छावणी के के सिविल अस्थाल में बर्ती करवाया गया जहांब फिर वहां दोनों सुरक्षित बताए जा रहे हैं लिकिन दमंदीप जिस तरीके से मामला सामने आ रहा है तो साथ तोर पर जाहिए थीपाता कि बहुट सुरक्षित तरीके से ये डिलिवरी होई जिसके बाद इन दोनों को महिला और उसके बच्चे को इंपलंस बुलाकर ली जा गया और फिलझाल प्रची को बच्चित है स्वास्त है और उन्हें अस्पताल में फिलहाल भरती कराया गया है तो महिला ने ट्रेन में ही बच्ची को जनम दिया है गोल्डन टेंपल एक्स्प्रेस ट्रेन बताई जा रही है अमबाला रेल्वे स्टेशन पर ये डिलिवरी हुई है झाल